वन बिलियोन डॉलर्स हिंदुस्तान से अदानी जी की कंपनी के नेटवर्क के थुरू अलग-अलग देशों में गया और फिर वापस आया और उस पैसे से अदानी जी ने जो उनकी शेर प्राइस थी उसको बढ़ाया इंफलेट किया और उस फाइदे से हिंदुस्तान का जो इंफ्रस्ट्रक्चर है जो अदानी जी एरपोर्ट्स खरीद रहे हैं अभी यहाँ धरावी में शायद उनको बड़ा प्रोजेक्ट मिला ह तो यह सब जो हिंदुस्तान के जो आसेट्स हैं जो पुंजी है जो अदानी जी खरीद रहे हैं वो इस पैसे से शेर प्राइस को इंफलेट करके खरीद रहे हैं तो यह सवाल इन्होंने उठाया है उन्होंने कहा है कि उनके पास सबूत है paper trail है internal emails है documents हैं तो सबसे पहले सवाल उठता है, ये जो पैसा यूज किया जा रहा है, ये किसका है, ये अधानी जी का है, या ये किसी और का है, और अगर किसी और का है, तो वो किसका है, ये सबसे पहला सवाल है, दूसरा सवाल है, कि इस काम को करने के लिए, mastermind विनोद अदानी जी है जो उनके भाई है गौतम अदानी जी के भाई है मगर उनके साथ उनके दो business partner और है एक का नाम नासिर अरी अली शबान अली और दूसरा चैंग चूंग लिंग चैंग चूंग लिंग चाइना गाय तो दूसरा सवाल ये उठता है कि जब अदानी जी हिंदुस्तान का infrastructure खरीदे जा रहे हैं तो ये जो Chinese national है ये इसमें कैसे involved है इसका क्या role है इसने क्या किया ये साबित होना चाहिए ये दूसरा सवाल और ये जो foreign nationals हैं ये हिंदुस्तान की share market को कैसे manipulate कर रहे हैं ये सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है national security का मामला है अदानी जी defense में काम करते हैं infrastructure में काम करते हैं airport sports में काम करते हैं तो ये जो दो foreign nationals हैं खास्तोर ये जो Chinese आदमी है Chang Chung Ling इस तक क्या role है ये दूसरा सवाल और तीसरा सवाल जिसने clean chit दी जिस व्यक्ती ने investigation किया और जिसने clean chit दी आज वो अदानी जी का जो channel है NDTV उसका director है तो मतलब ये एक network है इसमें आपको institutional capture दिख रहा है सेभी का chairman clean chit देता है और उसके एकदम बाद अदानी जी की company में director बन जाता है international मामला है stock market को inflate किया जा रहा है और उस inflate करने के बाद उससे हिंदुस्तान के assets खरीदे जा रहे है तो सवाल ये उठता है इसके बारे में प्रधान मंतरी कुछ क्यों नहीं कर रहे है शांत क्यों है यहाँ पे foreign newspaper ने साफ कहा है wealthy Indian family with links to Modi मतलब अगबार कह रहा है कि नरेंद्र मोदी जी का अधानी जी का रिष्टा है सवाल उठता है क्या रिष्टा है और ये जो agencies है CBI है ED है ये अधानी जी पर research क्यों नहीं कर रही है ये अधानी जी को interrogate क्यों नहीं कर रही है ये सवाल उठता है झाल झाल